दिल्ली की गेरे बंदी कर दी जुडी कई दूसरी मांगों को लेकर दिल्ली गेरने की तैयारी कर लिए 2020 में भी किसानों ने करीब एक साल तक दिल्ली के अलग अलग बॉडर पर धरना प्रदर्शन किया था और करीब एक साल बाद वो वहां से हटे थे एक बार फिर किसानों ने ऐलान किया है कि केंद सरकार पर दबाव बनाने के लिए वो दिल्ली को घेरेंगे लेकिन किसानों के दिल्ली कूच को रोकने के लिए पुलिस ने बैरिकेड लगाने के साथ सड़क पर लोहे की कीलें बिछा दी दिल्ली में दाखिल होने वाले रास्तों पर भारी संख्या में पुलिस और अर्दसैनिक बल के जवानों को तैनात कर दिया गया दिल्ली और हर्याणा के बीच सिंगु बॉर्डर पर तो चार फीट उंची दीवार बना दी गई और सडक पर बिचाने के लिए खास तरह की लोहे की बड़ी बड़ी पटिया मंगवाली गए इन पटियों में पहले से ही नुकीली कीलों को व्यल्डिंग के ज़रीए जोड़ दिया गया था कि ये बैरिगेट तो होगा ही लेकिन ये जो कील बैरिगेटिंग जिसी कहते हैं वो भी कर दी जाएगी जिससे की अगर आप किसी भी गाड़ी से आगे बढ़ रहे हैं तो आप वही पर रुख जाए लोहे की नुकीली पट्टियों के अलावा पुलिस ने सिंगू बॉर्डर पर भारी मात्रा में कटीले तार भी मंगवा लिये ड्रोन से बनाये गए वीडियो में सिंगू बॉर्डर पर किसानों को रोकने के लिए की गई तीन लेयर की बैरिकेडिंग दिखाई दिये सबसे पहले सिमेंट के बैरिकेड और उसके बाद लोहे के बैरिकेड रखे हुए दिखाई दिये उनके उपर कटीली तार भी रखी नजर आई इसके बाद सबसे आखिर में बड़े बड़े कंटेनरों को एक कतार में रख दिया गया किसान अपने ट्रैक्टरों से इन कंटेनरों को हटा ना दें इसका भी इंतजाम कर दिया गया यानि किसानों को रोकने के लिए दिल्ली पुलिस ने सिंगु बॉर्डर को पूरी तरह सील करने का इंतजाम कर दिया और किसानों के दिल्ली कूच को रोखने के लिए दिल्ली और उत्तरप्रदेश के बीच गाजीपूर बॉर्डर पर भी सिंगू बॉर्डर जैसे ही इंतजाम दिखे किसानों के अंदोलन को देखते ही पूरी दिल्ली में 12 मार्च तक 1244 लगा दी गई गाज्यपूर बॉर्डर पर उत्तरप्रदेश पुलिस और दिल्ली पुलिस ने मुस्तहधी बढ़ा दी और उत्तरप्रदेश से दिल्ली की तरफ जाने वाले रास्ते के एक हिससे को बंद कर दिया गया वहां मौझूद ट्रैफिक पुलिस के सिपाही लोगों से दूसरा रास्ता लेने की अपील करते दिखे गाजिपूर बॉर्डर पर इस तरह से ये ट्रैफिक ड्राइवर्ट किया गया है कुछ लोग हैं जो ड्राइवर्ट होते हुए रास्ता भी पूछ रहे है गाजिपूर बॉर्डर पर पुलिस के साथ भारी संक्या में रैपिड अक्शन पोर्स के जवान भी मुस्ताइद दिखाई दिए ऐसा लगा जैसे वहां रैपिड अक्शन पोर्स की कोई चावनी हो किसानों को रोकने के लिए लगाए गये बेरिकेड के पास टैनात, आरेअफ जवानों के हाथों में आंसू गैस के गोले दागने वाली बंदूख भी नज़र आ dependent की आए यानि प्रिशासन की तैयारी किसानों को किसी भी हाल में डिल्ली की सीमा पर ही रोक देने की है खबरों के मताबिक उत्तर प्रदेश, हर्याना और पंजाब के अलावा मध्य प्रदेश और उत्तरा खंड से भी कुछ किसान दिल्ली कूच की तैयारी में लेकिन किसान संगठन दिल्ली में एंट्री न ले सकें, इसके लिए राजधानी को पहले ही किसी अभेद्यक तिले में तब्दील कर दिया गया क्योंकि पुलिस पिशासन को इस बात की आशंका है कि अगर किसानों के संगठन दिल्ली में गुसे तो हंगामा बढ़ सकता है हर्याना और पिजाब के बीच शंबू बॉडर पर भी पुलिस ने पैरा बढ़ा दिया लेकिन किसानों को रोकने के लिए की गई पुलिस की मॉक ड्रिल के दोरान हालात बिकड़ गए और अफरा तफ्री मज गई क्योंकि किसानों को रोकने के लिए की गई बैरिकेडिंग के पास पुलिस ने आंसु गैस के गोले दाग दिया पुलिस की तरफ से छोड़े गए आंसु गैस के गोलों की वज़े से वहां तेज दमाके जैसी आवाजें सुनाई दी इसके बाद वहां भगदर जैसे हालात हो गए वहां मौजूद लोग इधर उधर भगते दिखाई दिये थोड़ी ही देर में वहां चारों तरफ सफेद धुआ पहल गया वहां खड़ी मीडिया कर्मियों के गाडियों के पास भी सफेद धुआ उठता दिखाई दिया इसके बाद पुलिस की एक टीम वाटर कैनन की मदद से पानी चड़कती नज़र आए पुलिस ने इस मॉक ड्रिल की जानकारी पहले ही दे दी थी लेकिन इसके बाद भी दमाके की आवाज सुनते ही अफरा तफरी मच गए हर्याना की तरफ से किसान दिल्ली में दाखिल ना हो सके इसके लिए शम्भू बॉर्डर को बैरिकेड और पुलिस के जवानों से पाट दिया गया दिल्ली के अलग-अलग बॉर्डरों पर किसानों को रोकने के लिए किये गए इंतिजामों ने तीन साल पहले हुए किसानों के अंदोनन की याद दिला दी झाल को दिला लिया झाल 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 सनुव recap से जस्वाँ हुए झाल झाल